आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ D I Y anti ageing cream, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। ये क्रीम हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव है और नेचुरल भी है। ये क्रीम आपके कॉम्प्लेक्शन को लाइट एंड ब्राइटन करती है और फाइन लाइंस झुर्रियों को रिमूव करती है। आपके चेहरे पे अगर दाग धब्बे हैं तो उन्हें भी रिमूव करेगी। अगर आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो एजिंग की जितनी भी निशानियां हैं उन्हें आप रिमूव कर सकते हैं इस रेमेडी से। बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी है। हम ऐसा क्या लगाए जिससे हमारे चेहरे के दाग धब्बे रिमूव हो जाए, चेहरे पर निखार भी आए और सांवलापन भी खत्म हो जाए। सिंपल सी रेमेडी है, आपको बाहर से कुछ भी लेना नहीं पड़ेगा। कोकोनट ऑयल यहाँ पे मैं ले रही हूँ। कोकोनट ऑयल मोस्टली सबके घरों में होता है और सर्दियों में तो ज़रूर होता है, मैंने देखा है। और उसमें बस एक इंग्रेडिएंट ऐड करना है, रोज वाटर। आप चाहिए तो इसमें थोड़ी सी हल्दी भी एक पिंच ऐड कर सकते हैं अगर आपके चेहरे पे ईचिंग होती है या फिर एक्ने पिंपल्स की समस्या है। ऐसा कुछ नहीं है तो बस आपको यहाँ पे कोकोनट ऑयल लेना है, रोज वाटर लेना है, सेम मात्रा में ही लेना है। दोनों को अच्छे से मिक्स करना है, पूरे फेस पे टैप टैप करके अप्लाई करना है। जिस तरह पे आप मॉइस्चराइजर अप्लाई करते हैं, क्रीम अप्लाई करते हैं, उसी तरह से पूरे फेस पे अप्लाई करना है। यहाँ पे जो भी स्टेप मैं आपको बता रही हूँ सारे स्टेप आपको फॉलो करने हैं फाइव टू टेन टाइम। ये जो हमारे माथे पे लाइंस बन जाती है, झुर्रियाँ बन जाती है, इस स्टेप से हम उसे रिमूव कर सकते हैं। सेम उसी तरह से आपको करना है जिस तरह से मैं यहाँ पे करके दिखा रही हूँ। अगर इस तरह से आप करेंगे तो आपके चेहरे से दाग धब्बे रिमूव हो जाएंगे, झुर्रियाँ फाइन लाइंस रिमूव हो जाएंगी। कभी कभी क्या होता है, जब हम कोई रेमेडी देखते हैं और उसमें से हमें कुछ एक भी इंग्रेडिएंट बाहर से लेना पड़ता है तो वो रेमेडी हम वहीं पे स्किप कर देते हैं, चाहे वो हमारे लिए कितनी भी ज़्यादा बेनिफिशियल क्यों ना हो। तो आज की रेमेडी में बहुत ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत भी नहीं है, सिंपल सी रेमेडी है, मात्र दो इंग्रेडिएंट है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। जब आप इसे दो तीन दिन अप्लाई करोगे आप खुद देख पाओगे इस तरह का चेंजेस आने वाला है आपकी स्किन में। आप महंगी महंगी क्रीम लेके आते हो, जब सर्दियाँ स्टार्ट होती है चेहरा बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, कितना भी मेकअप करो, कुछ भी अप्लाई कर लो, फेशियल करा लो, ब्लीच करा लो, बस दो तीन दिन तक हमारे चेहरे पर ग्लो रहता है, उसके बाद हमारी स्किन फिर उसी तरह से ड्राई हो जाती है। तो ये जो रेमेडी है सिंपल सी रेमेडी है, कुछ नहीं करना है, बना के रखना नहीं है। बस नाइट में जब आप सोने जाते हैं अपने चेहरे को क्लीन करते हैं, बस हथेली में थोड़ा सा कोकोनट ऑयल लेना है और रोज वाटर, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, पूरे फेस पे अप्लाई कर लेना है। इसी तरह से डेली आपको करना है, कम से कम वन वीक तक जब आप करोगे तो आप खुद हैरान हो जाओगे कि सिंपल सी रेमेडी इतना अच्छा रिजल्ट कैसे दे सकती है। कोकोनट ऑयल हमारी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है और नाइट में जब हम सोने जाते हैं उस टाइम कुछ भी हम अपने चेहरे पे अप्लाई करते हैं उसका रिजल्ट हमें बहुत अच्छा मिलता है। चाहे आप कितना भी फेशियल करवा लो, पार्लर में ब्लीच करा लो, महंगे महंगे प्रोडक्ट लगा लो, अगर आप night skin care routine follow नहीं करेंगे तो आपके चेहरे पे ग्लो नहीं दिखेगा। समय से पहले झुर्रियाँ फाइन लाइंस आ जाती हैं, दाग धब्बे आ जाते हैं। नाइट का स्किन केयर रूटीन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि नाइट में हमारी स्किन पे धूल मिट्टी नहीं आती है, धूप नहीं पड़ती है, हमारी स्किन रिलैक्स करती है। तो उस टाइम जो भी हम अप्लाई करते हैं उसका रिजल्ट जो है हमें हंड्रेड परसेंट मिलता है। तो इसे मेरे बोलने पे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। कोई कोई बोलते हैं कि हमें कोकोनट ऑयल सूट नहीं करता, तो कोकोनट ऑयल की जगह पे आप बादाम ऑयल ले सकते हो या फिर ऑलिव ऑयल ले सकते हो। तीनों में से आप कुछ भी ले सकते हो। रोज़ वाटर आपको मिक्स ही करना है बस। जैसे मैंने बोला, अगर आपको एक्ने पिंपल्स की समस्या है, फेस पे ईचिंग होती है, तो आपको इसमें थोड़ा सा हल्दी ऐड कर देना है।
इस
रेमेडी को ऑल टाइप स्किन वाले लोग यूज कर सकते हैं। अगर आपके फेस पे पिगमेंटेशन है, फाइन लाइंस है, तो उनको भी रिड्यूस करने में हमारी हेल्प करेगा। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती है, हमारे फेस पे झुर्रियाँ, फाइन लाइंस आने लगती है, चेहरा ढीला पड़ जाता है, डल हो जाता है। आप कितना भी मेकअप कर लो, कुछ भी कर लो, लेकिन चेहरे पे बिल्कुल भी ग्लो नहीं रहता है। तो ये रेमेडी आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। हमारी स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है। जब हमारी स्किन हाइड्रेट रहती है तो हमारे चेहरे पे समय से पहले झुर्रियाँ नहीं आती है, फाइन लाइंस नहीं आती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप पानी भी पीजिए। जब आप कोई डी I Y अपने चेहरे पे अप्लाई कर रहे हैं तो साथ ही साथ खान पान का भी ध्यान रखना होता है। अगर आप बहुत ज़्यादा मसाला खाएंगे, बहुत ज़्यादा ऑयली खाएंगे, तो कितना भी आप डी I Y अपने चेहरे पे या मार्केट वाला कोई प्रोडक्ट अप्लाई कर लो, उससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। दोनों चीज़ों का जो तालमेल होता है उसे हमें बिठा के रखना होता है, तभी जाके इसका भी रिजल्ट हमें अच्छा मिलता है। ये वाला जो स्टेप है, इससे हमारी आईब्रो प्रॉपर शेप में आएगी। आईब्रो भी नीचे के साइड लटकने लगती है जब स्किन ढीली हो जाती है। तो यहाँ पे जितने भी स्टेप मैं आपको बता रही हूँ सारे के सारे बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और लास्ट का जो स्टेप है, फेस को थपथपाना और हल्का सा हथेली को रब करना, उसके बाद फेस को सेकना, ये दोनों स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लास्ट में इसे आपको जरूर करना है। उसके बाद ऐसे ही ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है।
ये पूरी तरह से।
हमारे स्किन में अच्छे से ऑब्जर्व हो जाती है, फेस बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं लगता है। लेकिन फिर भी अगर आपको अनकंफर्टेबल लगता है, थोड़ा सा भी फेस चिपचिपा लगता है, तो आप नॉर्मल वाटर से फेस को वॉश कर सकते हैं। कोई भी फेस वॉश या सोप का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना, नहीं तो ये रेमेडी पूरी तरह से हमारी स्किन से निकल जाएगी और इसका रिजल्ट हमें नहीं मिलेगा। बस नॉर्मल वाटर से फेस वॉश करके ऐसे ही ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। इसके बाद आपके चेहरे पे जो रंगत आने वाली है, आप खुद हैरान हो जाओगे। एक दो बार में ही आपको अच्छा खासा फर्क दिखने वाला है। तो I hope ये रेमेडी आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर थोड़ी सी भी पसंद आई है, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ में, जिससे कि जब भी मैं कोई नई रेमेडी शेयर करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट रेमेडी के साथ।